तो गुरु हो बगवान हो इश्वर के सामने कोई चीज चुपाना नहीं चाहिए सब चीजें बोल देंगे तो मन हलका हो जाता है फिर आप आप है पुन्य है ये सब ज़जमत करने करने चाहिए इस पे हमें तरकनी करना है चुन-चुन के बतना अची बातें बता दो और दूसरी बातें चुपा के रखो ये नहीं अपनी सारी बातें खोल के रख देने से दिल हलका हो जाता है, मन हलका हो जाता है प्रसनता चाह जाती है और तो प्रसन हो जाते तुमारे शरीर से ऐसे तरंग निकलते हैं पॉसिटिव अगर सबको नहीं सबको टाम टाम नहीं करने कि जरूरत है क्या कि सब तुमको समझेंगे नहीं तो किसी एक को कोई संथ है, कोई गुरू है, को स्वामी है वो तुम्हें जड़्ज नहीं करेंगे उनके साथ पैट करने की जरूरत नहीं है साल में एक दो बार करें काफी है